Bharat tak अब नए अंदाज में।
अब चीन की सेना लद्दाख सीमा के इस पार या उस पार भारत के खिलाफ कोई नापाक हरकत करेगी तो तुरंत पता चल जाएगा। भारतीय सेना को इजराइल ने ऐसे ड्रोन्स दिए हैं जिनके कैमरे, सेंसर और रडार किसी बाज की नजर की तरह तेज है। इनका नाम है हेरॉन ड्रोन्स। भारतीय सेना में 4 हेरोन ड्रोन लद्दाख सेक्टर में तैनात किए गए हैं। अब ये आसमान से ही चीनी सेना की हरकतों का एक्सरे करते रहेंगे। चीन की हर गतिविधि की जानकारी भारतीय सेना और इंटेलिजेंस एजेंसीज को और भी ज्यादा पुख्ता तौर पर मिलेगी। अप्रैल 2020 में चीन के साथ एलएसी पर हुए संघर्ष के बाद से भारतीय सेना ने लद्दाख में सेना, हथियारों, विमानों, मिसाइलों की संख्या बढ़ाई है। निगरानी के लिए सैटेलाइट्स की मदद भी ली जा रही थी, लेकिन अब ड्रोन्स की मदद से Surveillance और रिकॉन्सेंस में काफी ज्यादा मदद मिलेगी। ये ड्रोन लेह में पहुंच चुके हैं। केंद्र सरकार के उच्च पदस्थ सूत्रों ने इंडिया टुडे ग्रुप को जानकारी दी है। इजराइल से मिले ये 4 हेरोन ड्रोन्स अत्याधुनिक हैं। भारतीय सेना में मौजूद सभी ड्रोन्स की तुलना में इनकी ताकत, क्षमता, उड़ान का समय सब कुछ बहुत ज्यादा है। अब इनकी जरा खासियत जान लेते हैं कि ये कैसे और क्या काम करते हैं। इन ड्रोन्स को किसी भी तरीके से जैम नहीं किया जा सकता, यानी इसमें एंटी जैमिंग तकनीक लगी है जो पहले से ड्रोन्स की तुलना में ज्यादा दमदार है। इन ड्रोन्स को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर के तहत मंगाया गया ताकि देश की सुरक्षा को लेकर किसी तरह का समझौता ना हो। हेरॉन ड्रोन्स को इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने बनाया है। ये एक medium altitude long endurance unmanned aerial vehicle है। हेरोन ड्रोन एक बार हवा में उठा तो 52 घंटे तक उड़ान भरने में पूरी तरह से सक्षम है। ये जमीन से 35,000 फीट यानी 10.5 किलोमीटर की ऊंचाई पर बेहद शांति से उड़ता रहता है। इसे नियंत्रित करने के लिए जमीन पर एक ग्राउंड स्टेशन बनाया जाता है जिसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम होता है। ये ड्रोन किसी भी मौसम में उड़ान भरने में सक्षम है। हेरोन ड्रोन्स में कई तरह के सेंसर्स और कैमरे लगे हैं, जैसे थर्मोग्राफिक कैमरा यानी इंफ्रारेड कैमरा जो रात में या अंधेरे में देखने में मदद करता है। इसके अलावा visible light airborne ground surveillance जो दिन की रोशनी में तस्वीरें लेता है। साथ ही इंटेलिजेंस सिस्टम समेत कई तरह के रडार सिस्टम इसमें लगे हुए हैं। इस ड्रोन्स की सबसे बड़ी बात यह है कि ये आसमान से ही टारगेट को लॉक करके उसकी सटीक पोजीशन आर्टिलरी यानी टैंक या इंफ्रारेड सीकर मिसाइलों को दे सकता है।
यानी सीमा के पास से ड्रोन से मिले सटीक टारगेट पर हमला किया जा सकता है। इसके कम्युनिकेशन सिस्टम सीधे तौर पर ग्राउंड स्टेशन से संपर्क में तो रहते ही हैं। इसके अलावा संचार प्रणाली को सैटेलाइट के जरिए भी लिंक किया जा सकता है। इससे नेविगेशन के लिए pre programmed fully automatic navigation को चलाया जा सकता है या फिर मैनुअली आप रिमोट से इसे नेविगेट कर सकते हैं। इसका कुल वजन 250 किलोग्राम है। भारत में भेजे गए इजरायली हेरोन ड्रोन्स का नाम ईगल या हॉरफंग हो सकता है। हालांकि भारतीय सेना इसे अपना अलग नाम भी दे सकती है। मंजीत नेगी, Bharat tak.